कांग्रेस के गद्दावर नेता और दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री sheila dikshit का आज 20 जुलाई 2019 को निधन हो गया। बताया जा रहा है कि sheila dikshit बीमार चल रही थी और ज़्यादा तबीयत बिगड़ने पर आज सुबह आनन फानन में उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन sheila dikshit को बचाया नहीं जा सका। sheila dikshit को अचानक हार्ट अटैक आया और वो इस दुनिया को छोड़कर चली गई। sheila dikshit का जन्म 31 मार्च 1938 को कपूरथला में हुआ था। sheila dikshit को राजनीति में विकास लेडी कहना गलत नहीं होगा। तीन बार दिल्ली के मुख्यमंत्री रहते हुए sheila dikshit ने दिल्ली वाले के विकास के लिए कई काम किए। दिल्ली वाले को ट्रैफिक से निजात दिलाने के लिए sheila dikshit ने कई फ्लाईओवर बनाए। कॉमनवेल्थ गेम्स के दौरान sheila dikshit द्वारा किया गया काम आज भी दिल्ली वाले को याद है। महज कुछ ही दिनों में उन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स की तैयारी पूरी करवाई थी। sheila dikshit पहली बार जब मुख्यमंत्री बनी तब केंद्र में अटल जी की बीजेपी सरकार थी, लेकिन बिना शोर किए उन्होंने अटल जी के साथ मिलकर दिल्ली वाले के विकास के लिए खूब काम किया। उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि केंद्र में हमारी सरकार नहीं है या एलजी हमें काम नहीं करने दे रहे हैं। लोकसभा इलेक्शन 2019 में कांग्रेस ने दिल्ली में sheila dikshit को कमान दिया और sheila dikshit ने आम आदमी पार्टी से बिना गठबंधन किए कांग्रेस के वोट परसेंटेज को बढ़ा दिया। ऐसा माना जा रहा था कि दिल्ली विधानसभा इलेक्शन में फिर से sheila dikshit के नेतृत्व में कांग्रेस चुनावी मैदान में होगी। sheila dikshit को देश कभी नहीं भूलेगा। OMH news की तरफ से sheila dikshit को सत सत नमन। Bureau report, OMH news. और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।